जय श्री महाकाल। यह उपाय जो मैं बताने जा रही हूँ, यह उपाय आप किसी भी शुक्रवार को कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इसे नवरात्रों में कर सकते हैं। एक हरे रंग का कपड़ा लेना है, आप कॉटन का भी ले सकते हैं। अगर आप ये कपड़ा सिल्क का लेते हैं तो इस पर कोई दोष नहीं लगेगा, जैसे कि किसी की डेथ का या किसी के पीरियड्स के टाइम का दोष नहीं लगेगा अगर सिल्क का कपड़ा लेते हैं तो। कपड़े पर आपने दो इलायची रखनी है, थोड़ी सी सौंफ रखनी है और थोड़ा सा कपूर रखना है और उसके बाद आपको ये सुबह सूर्यास्त से पहले पहले अपने पास रखना है। अगर आप शुक्रवार को करते हैं, नवरात्रों में पहले नवरात्रे से या दूसरे नवरात्रे से या किसी भी नवरात्रे से अगर आप ये सारा सामान अपने घर के मंदिर में रखते हैं, उसके बाद अपने पर्स के किसी भी एक खाने में, किसी भी एक पॉकेट में रख देते हैं और इसको हटाना नहीं है, भले ही आपका पर्स नया हो पुराना हो, आप इसको यूज़ कीजिए। लक्ष्मी माँ आपसे दूर जाएगी नहीं और जो भी चीज़ें रहती हैं जिससे पैसा नहीं आता है या कर्जा है, आप सभी प्रॉब्लम सॉल्व होएगी। एक भी चीज़ नीचे ज़मीन पर नहीं गिरनी चाहिए, इस चीज़ का खास ख्याल रखें।